तो फाइनली आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करने वाले Ben 10 की न्यू सीरीज से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस के बारे में, और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि ये क्वेश्चन Ben 10 की न्यू सीरीज के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप लोग भी Ben 10 के उन फैंस की कैटेगरी में आते हो जो कि Ben 10 की न्यू सीरीज के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड है, तो बस इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने की, ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बात करते हैं वीडियो के लाइक एम के बारे में। तो आज की हमारी इस वीडियो का लाइक एम है 1000 लाइक एंड 150 कमेंट। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस स्मॉल से टारगेट को इजीली कंप्लीट करा दोगे। अब बढ़ते हैं हमारी वीडियो की तरफ। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है आर्ट स्टाइल से रिलेटेड, क्योंकि गाइज आर्ट स्टाइल Ben 10 के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोगों ने पास्ट में Ben 10 को देखना स्टार्ट किया था तो आपको पता होगा कि Ben 10 classic, Ben 10 alien force, Ben 10 ultimate alien और उसके बाद जब Ben 10 ओमनिवर्स आया तो Ben 10 अल्टीमेट एलियंस तक तो Ben 10 की सीरीज का जो आर्ट स्टाइल था वो काफी ज्यादा यूनिक था, जिसे फैंस ने काफी ज्यादा पसंद भी किया था। लेकिन जैसे ही Ben 10 ओमनिवर्स हमें टीवी पे देखने को मिला और उसका जो आर्ट स्टाइल हमें देखने को मिला, उस आर्ट स्टाइल को Ben 10 के फैंस ने बिल्कुल भी पसंद नहीं किया था, क्योंकि वहां पे हमें काफी सारे ग्लिच देखने को मिले। Ben 10 के जो करेक्टर्स के डिजाइन थे वो काफी ज्यादा बेकार थे पहले वाले डिजाइन से, जहां फोर आर्म्स के पैरों को काफी ज्यादा पतला बनाया गया और ऐसे ही काफी सारे करेक्टर्स के डिजाइन के साथ हमें देखने को मिला था। Ben 10 ओमनिवर्स का आर्ट स्टाइल तो फिर भी ठीक था, लेकिन बाद में जब Ben 10 के शो को रिबूट किया गया वहां पे हमें देखने को मिला कि Ben 10 रिबूट का आर्ट स्टाइल तो और भी ज्यादा बेकार था। तो यहाँ पे Ben 10 के जो फैंस है जो कि Ben 10 की न्यू सीरीज का वेट कर रहे हैं, उनको Ben 10 की आने वाली न्यू सीरीज में काफी यूनिक आर्ट स्टाइल चाहिए, या तो Ben 10 क्लासिक या फिर Ben 10 एलियन फोर्स या फिर अल्टीमेट एलियन। अगर इन सारी सीरीज के जैसा आर्ट स्टाइल भी हमें देखने को मिल जाए तो Ben 10 के जो ऐसे फैंस थे जो कि Ben 10 को देखना बंद कर चुके हैं, वो भी दोबारा से Ben 10 को देखना स्टार्ट कर देंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Ben 10 की स्टोरी लाइन से रिलेटेड। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Ben 10 ओमनिवर्स जहां पे खत्म हुआ था, फैंस जो है उसके आगे की स्टोरी को जानना चाहते हैं, लेकिन अभी तक इस बात की कोई भी कंफर्मेशन नहीं है कि अगर Ben 10 के क्रिएटर्स दोबारा से Ben 10 की न्यू सीरीज लेके आते हैं तो क्या वो प्राइम टाइमलाइन को कंटिन्यू करेगी या फिर नहीं। हो सकता है कि हमें फ्यूचर वाला बेन देखने को मिल जाए या फिर दोबारा से Ben 10 को रिबूट करके Ben 10 को एक न्यू आर्ट स्टाइल दिया जाए, जिसके बाद Ben 10 के जो फैंस है Ben 10 की स्टोरी लाइन को दोबारा से देखेंगे। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि हमें कोई अल्टरनेट टाइमलाइन का बेन देखने को मिले जिसकी स्टोरी लाइन इस वाले बेन से काफी ज्यादा अलग होगी। लेकिन Ben 10 के ज्यादातर जो फैंस है वो Ben 10 की प्राइम टाइमलाइन को ही कंटिन्यू होते हुए देखना चाहते हैं, क्योंकि Ben 10 ओमनिवर्स की स्टोरी लाइन काफी ज्यादा यूनिक थी। उसकी पास्ट की स्टोरी को देखा जाए तो वहां पे मल्टीवर्स तक को एक्सप्लोर कर दिया गया था, जहां पे हमें काफी सारे यूनिक बेंस भी देखने को मिले। तो मुझे लगता है कि ज्यादातर फैंस तो Ben 10 की प्राइम टाइमलाइन को ही कंटिन्यू होते हुए देखना चाहते हैं। क्या आप लोग भी Ben 10 की प्राइम टाइमलाइन को ही कंटिन्यू होते हुए देखना चाहते हो या नहीं, कमेंट करके मुझे बताना। हमारा अगला क्वेश्चन Ben 10 के पावरफुल एलियन से रिलेटेड है, क्योंकि हम जानते हैं कि अब तक अगर Ben 10 के सबसे पावरफुल एलियन की बात करें तो वो कोई और नहीं बल्कि एलियन एक्स है। एलियन एक्स Ben 10 का एक ऐसा एलियन है जिसके पास गॉड लेवल पावर है, वो यूनिवर्स को कभी भी डिस्ट्रॉय और रिक्रिएट कर सकता है। लेकिन एलियन एक्स को इंट्रोड्यूस कराने के बाद Ben 10 के क्रिएटर्स ने ये बात ऑफिशियली कंफर्म कर दी थी कि Ben 10 के एलियन एक्स से भी ज्यादा पावरफुल तीन एलियन जो है Ben 10 की omnitrix में एग्जिस्ट करते हैं और उनका जो डीएनए है अभी omnitrix में लॉक है। तो क्या न्यू सीरीज में हमें वो तीनों पावरफुल एलियन देखने को मिलेंगे या फिर नहीं? क्योंकि गाइस एलियन एक्स को तो हम Ben 10 एलियन फोर्स से ही देखना स्टार्ट कर चुके थे और Ben 10 ओमनिवर्स तक उसके काफी सारे एपिसोड भी हमें देखने को मिल चुके हैं। लेकिन अब फैंस जो है एलियन एक्स से भी ज्यादा पावरफुल एलियंस के नाम जानना चाहता है, उनके डिजाइन को देखना चाहता है, वो कैसे दिखते हैं, उनकी पावर्स क्या है। तो यहाँ पे Ben 10 के क्रिएटर्स को हमें न्यू सीरीज में उन तीनों एलियन को इंट्रोड्यूस करा ही देना चाहिए। अगर तीनों को नहीं तो एक या दो को तो इंट्रोड्यूस कराना ही चाहिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या बेन को कोई न्यू omnitrix मिलेगी या नहीं? क्योंकि हम ये बात जानते हैं कि जब भी Ben 10 की कोई न्यू स्टोरी लाइन हमें देखने को मिलती है, यानी कि न्यू सीरीज देखने को मिलती है, उस टाइम पे Ben 10 की हर एक सीरीज के एंड में बेन को एक न्यू वॉच मिल जाती है। लेकिन ऐसा Ben 10 ओमनिवर्स में हमें बिल्कुल भी नहीं देखने को मिला। तो क्या Ben 10 की आने वाली सीरीज में हमें बेन के पास कोई न्यू omnitrix देखने को मिलेगी या फिर नहीं? तो मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि यहाँ पे Ben 10 के पास हमें कोई भी न्यू omnitrix नहीं देखने को मिलेगी। जो omnitrix हमें Ben 10 ओमनिवर्स में देखने को मिली थी वही वाली omnitrix हमें Ben 10 की न्यू सीरीज में भी देखने को मिलेगी, क्योंकि गाइज वो वाली omnitrix एजमत ने कंप्लीट तैयार की थी और उसमें काफी सारे फीचर्स को ऐड किया जा सकता है। हो सकता है कि ऐसे फीचर्स हमें देखने को मिले जो कि अभी तक Ben 10 ओमनिवर्स में हमें देखने को नहीं मिले हैं। अब बात करते हैं हमारे आज के लास्ट क्वेश्चन के बारे में, जो कि मास्टर कंट्रोल से रिलेटेड है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जब भी Ben 10 का कोई फ्यूचर वर्जन हमें देखने को मिलता है उस टाइम पे बेन के फ्यूचर वर्जन के पास मास्टर कंट्रोल अनलॉक होता है, लेकिन Ben 10 के साथ ऐसा हमें कभी भी नहीं देखने को मिला Ben 10 ओमनिवर्स में। हाँ, ऐसा काफी सारे एपिसोड में हमें देखने को मिल चुका है कि मास्टर कंट्रोल कुछ टाइम के लिए बेन को मिल जाता है, लेकिन बाद में वो एपिसोड के एंड में लॉक हो जाता है। बेन पूरी तरह से मास्टर कंट्रोल का यूज नहीं कर पाता। तो क्या Ben 10 की न्यू आने वाली सीरीज में हमें बेन के पास मास्टर कंट्रोल देखने को मिलेगा या फिर नहीं? मुझे लगता है कि अब वो टाइम आ चुका है जब बेन को मास्टर कंट्रोल दे देना चाहिए, क्योंकि हमें पता है कि बेन ने काफी पावरफुल विलेंस का सामना किया है जिसके लिए उसको मास्टर कंट्रोल की काफी ज्यादा जरूरत है। तो यहाँ पे हो सकता है कि Ben 10 के क्रिएटर्स हमें न्यू सीरीज में मास्टर कंट्रोल अनलॉक होते हुए दिखा दे। क्या आप लोग मास्टर कंट्रोल को अनलॉक होते हुए देखना चाहते हो या नहीं, कमेंट करके मुझे बताना। तो ये थी आज की हमारी वीडियो जहां पे हम लोगों ने Ben 10 की न्यू सीरीज से रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चन को डिस्कस किया है। और मुझे पता है कि Ben 10 के जो फैंस Ben 10 की न्यू सीरीज का वेट कर रहे हैं, ये सारे क्वेश्चन उनके माइंड में भी आते हैं। इसके अलावा अगर Ben 10 की न्यू सीरीज से रिलेटेड आपके माइंड में कोई और क्वेश्चन आता है तो उसे हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, नीचे कमेंट करके बता देना। तो आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो चलिए मैं मिलूंगा आपसे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पहले अपलोड की गई सारी वीडियोस देख लेना, वो काफी ज्यादा औसम है, एक बार चेकआउट जरूर करना।